मोदी जी के शासन के आठ साल वैसे तो सभी क्षेत्रों और समाज के सभी तबकों के लिए तबाही लाने वाले रहे हैं, पर छात्रों युवाओं के लिए तो वे किसी दुःस्वप्न से कम नहीं साबित हुए हैं। शिक्षा और रोजगार तलाशती एक पूरी पीढ़ी का भविष्य आज दांव पर लग गया है। उनके शिक्षा, रोजगार, लोकतांत्रिक अधिकारों सब पर गाज गिरी है। 17 सितंबर को लगातार तीसरे साल मोदी जी के जन्मदिन को नौजवानों ने उनके द्वारा पैदा की गई असह्य बेरोजगारी से जोड़कर प्रतिवाद दर्ज कराया। छात्र युवा संगठनों के आह्वान पर ट्विटर पर हश बेरोजगारी दिवस टॉप ट्रेंड करता रहा और 10 लाख से अधिक बार रीट्वीट किया गया। इस अवसर पर रोजगार आंदोलन का नेतृत्व कर रहे युवा मंच ने रोजगार को संविधान में मौलिक अधिकार बनाने, हर परिवार के एक सदस्य को नौकरी, संविदा व्यवस्था खत्म करने और एक करोड़ रिक्त पड़े पदों को समयबद्ध ढंग से भरने तथा रोजगार मिलने तक बेरोजगारी भत्ता देने की मांग लोकप्रिय ढंग से उठाई। बेरोजगार नौजवान छात्र तो पहले से ही इसका दंश झेल रहे थे और लड़ रहे थे, अब पूरा देश मान रहा है कि आज यह सबसे बड़ा संकट बन गया है। एनसीआरबी के आंकड़ों के अनुसार रोज काम की तलाश करने वाले दिहाड़ी श्रमिकों तथा अनिश्चित भविष्य से जूझ रहे छात्रों की आत्महत्या के आंकड़ों में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई है। अगस्त में बेरोजगारी दर साल भर की रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गई आठ दशमलव तीन परसेंट, जुलाई में यह छह डॉट आठ परसेंट थी। अगस्त के महीने में 20 लाख लोग बेरोजगार हो गए। आज यह राष्ट्रीय राजनीतिक प्रश्न बनता जा रहा है। वामपंथी दलों की प्राथमिकता सूची में तो यह हमेशा ही ऊपर रहा है, अब विपक्ष का शायद ही कोई नेता हो जो रोजगार के सवाल को नजरअंदाज कर सके। 17 सितंबर को राहुल गांधी ने भी, जिनकी सरकार के दौर को भी जॉबलेस ग्रोथ का दौर कहा गया था, नौजवानों के सुर में सुर मिलाया है। हर्ष राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस टैग लाइन के साथ उन्होंने लिखा, आठ चीते तो आ गए, अब ये बताइए आठ सालों में 16 करोड़ रोजगार क्यों नहीं आए? युवाओं की है ललकार, लेकर रहेंगे रोजगार। नीतीश कुमार ने बिहार में महागठबंधन की बागडोर और देश में विपक्ष को एकजुट करने की कमान हाथ में लेते हुए अपने राज्य में 10 लाख ही नहीं 20 लाख नौकरियों का वायदा कर दिया। मोदी जी ने भी मौके की नज़ाकत को भांपते हुए अगले डेढ़ साल में केंद्र सरकार के खाली पड़े 10 लाख पदों को भरने का पिछले दिनों वायदा किया है। हालांकि स्वयं उनके मंत्री के बयान के अनुसार पिछले आठ साल में उनकी सरकार ने 22 करोड़ प्रार्थियों में से महज 7 लाख को नौकरी दी है। स्वाभाविक है उनके अनगिनत वायदों को जुमला साबित होते देख चुके बेरोजगारों में अब शायद ही उनसे कोई उम्मीद बची हो।
दरअसल नई पीढ़ी पर, छात्र युवा समुदाय पर मोदीराज में यह मार चौतरफा है। पूरी शिक्षा व्यवस्था को चौपट किया जा रहा है। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के माध्यम से शिक्षा के पूरे ढांचे को केंद्रीकृत करके, आत्मनिर्भर बनाने के नाम पर उसे महंगा करके तथा निजीकरण की ओर धकेलकर, पाठ्यक्रमों का सांप्रदायिकरण करके, अपने चहेते संदिग्ध अकादमिक गुणवत्ता के लोगों को संस्थानों के शीर्ष पदों पर बैठकर इन्हें रसातल में पहुंचाया जा रहा है। इसके लिए एक ही उदाहरण पर्याप्त होगा, इलाहाबाद विश्वविद्यालय का, जो उत्तर भारत के सर्वोत्कृष्ट शिक्षा केंद्र, प्रतियोगी छात्रों के सबसे बड़े केंद्र तथा लोकतांत्रिक छात्र राजनीति के सबसे गौरवशाली केंद्रों में रहा है, जिसने देश को न सिर्फ अनेक बुद्धिजीवी, सांस्कृतिक व्यक्तित्व, न्यायविद, नौकरशाह दिए हैं, बल्कि राष्ट्रीय राजनीति में विभिन्न धाराओं के अनेक राजनेता दिए हैं। उस विश्वविद्यालय की मौजूदा दुर्वस्था, प्रशासन की निरंकुशता और चौतरफा व्याप्त अराजकता एक टेस्ट केस है। केंद्रीय विश्वविद्यालय बनने के बावजूद वहां शैक्षणिक गुणवत्ता में भारी गिरावट आई है। प्रतियोगी परीक्षाओं में इतनी शोचनीय स्थिति है कि आए दिन वहां से प्रतियोगी छात्र छात्राओं की खुदकुशी की खबरें आती रहती है। हाल ही में वहां 400 परसेंट की अकल्पनीय फीस बढ़ोतरी कर दी गई है। दरअसल सरकार की दिशा यह है कि शिक्षण संस्थानों को आत्मनिर्भर होना है, अर्थात सारा बजट छात्रों की फीस से वसूला जाए। इसके भयावह परिणाम की कल्पना की जा सकती है। छात्र लगातार इसके खिलाफ आंदोलनरत है और सड़क पर उतर रहे हैं। उनके खिलाफ संगीन धाराओं में मुकदमे दर्ज किए गए हैं। छात्र संघ भंग कर दिया गया है। पिछले 25 महीने से उसकी बहाली के लिए छात्र लगातार आंदोलन चला रहे हैं, लेकिन विश्वविद्यालय प्रशासन सरकार के कान पर जूं नहीं रेंग रही। यही हाल देश में तमाम छात्र संघों का है। पूरे देश में अकादमिक समुदाय के भारी विरोध के बावजूद विश्वविद्यालयों में प्रवेश के लिए केंद्रीकृत क्यूएट टेस्ट व्यवस्था शुरू कर दी गई है। इसका भयानक दुष्परिणाम यह होगा कि इंजीनियरिंग मेडिकल की तरह विश्वविद्यालयों में प्रवेश के लिए भी कोचिंग संस्थाओं का जाल बिछ जाएगा, छात्र इनके दोहन के शिकार होंगे और निम्न आयवर्ग के छात्रों के लिए इंजीनियरिंग, मेडिकल की तरह विश्वविद्यालय के दरवाजे भी बंद हो जाएंगे। हालत यह है कि अक्टूबर आने वाला है, स्नातक प्रवेश के लिए अभी नतीजे आए हैं, कोई नहीं जानता स्नातकोत्तर कक्षाओं के लिए कब तक एडमिशन होंगे। दरअसल यह पूरा एक पैकेज है और एक सोची समझी रणनीति का हिस्सा है। छात्र संघ अगर रहा होता तो सरकार के इशारे पर विश्वविद्यालय प्रशासन इस तरह फीस बढ़ोतरी की हिम्मत नहीं कर सकता था।
अस्सी के दशक में इसी तरह इलाहाबाद में तत्कालीन कुलपति ने कुछ फीस बढ़ाई थी, लेकिन तब छात्र संघ के नेतृत्व में ऐतिहासिक आंदोलन हुआ था, जिसमें शहर की तमाम लोकतांत्रिक ताकतें भी समर्थन में उतरी थी। उस आंदोलन में अनेक छात्राएं भी जेल गई थी। तिहत्तर से चौहत्तर में गुजरात के इंजीनियरिंग कॉलेज की मेस में हुई फीस वृद्धि के खिलाफ शुरू हुए आंदोलन ने बिहार तक पहुंचते पहुंचते राजनीतिक स्वरूप ग्रहण कर लिया था और अंततः सत्ता परिवर्तन का कारण बना। उस आंदोलन में पटना, भू आदि छात्र संघों की भूमिका बेहद महत्वपूर्ण थी। छात्र संघ के कारण शासन प्रशासन को छात्र विरोधी कदम उठाने में सौ बार सोचना पड़ता था। नवोदारवादी अर्थनीति के अनुरूप शिक्षा व्यवस्था को ढालने के लिए यह जरूरी था कि छात्र संघ के मंच को खत्म किया जाए। इसी तरह रोजगार संकट के कारण आज जो विस्फोटक स्थिति है, उसे संभालने के लिए भी यह जरूरी था कि छात्र संघ जैसे मंच न रहें। इस प्रश्न पर तमाम सरकारों का रिकॉर्ड बेहद अलोकतांत्रिक रहा है। छात्र राजनीति को धनबल बाहुबल का अखाड़ा बनाकर पहले उसे छात्रों और पूरे समाज में बदनाम किया गया और फिर अराजकता खत्म करने और सुधार के नाम पर लिंगदोह कमेटी के माध्यम से डाइल्यूट करते हुए धीरे धीरे छात्रों की अभिव्यक्ति के लोकतांत्रिक मंच छात्र संघों को ही खत्म कर दिया गया। भाजपा राज में छात्र युवाओं के तमाम आंदोलनों को बर्बर दमन का शिकार होना पड़ रहा है। आज लाख टके का सवाल यही है कि नई पीढ़ी के शिक्षा, रोजगार, लोकतांत्रिक अधिकारों पर जो तलवार लटक रही है, क्या उससे उन्हें मुक्ति मिलेगी? संकटग्रस्त नवोदारवादी अर्थनीति का जो जॉबलेस ग्रोथ का दौर है, क्या उसका अंत होगा? क्या विनाशकारी नई शिक्षा नीति को पलटा जाएगा? क्या कैंपस लोकतंत्र, संस्थानों की स्वायत्तता और अकादमिक स्वतंत्रता बहाल होगी? आज देश में अनेक यात्राएं, रैलियां, अभियान चल रहे हैं। क्या इस अरित मंथन से आठ साल से बोए गए विष वृक्ष का नाश होगा और शिक्षा, रोजगार, लोकतंत्र, जनता की बेहतरी और राष्ट्र निर्माण का वैकल्पिक मॉडल उभरेगा? भाजपा की कोशिश है कि भारत नफरत के आधार पर बंटे ताकि जीवन के, राष्ट्र के मूलभूत सवाल न उठें। इसके बरखिलाफ सभी देशभक्त, लोकतांत्रिक ताकतों का कर्तव्य है कि भारत एकजुट हो। लेकिन इसकी सार्थकता तभी है जब जीवन को बेहतर बनाने के लिए, देश को सुंदर बनाने के लिए सही सवाल उठें और उसके लिए महज सदिच्छा नहीं, ठोस नीतिगत विकल्प उभरे।